मोर वाले ऐसे दस रुपए के नोटों की आज के समय में क्या कीमत है, चलिए आइए जान लेते हैं। दस रुपए के इन नोटों में आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं ये सारे गवर्नर्स के सिग्नेचर, लेकिन इनमें जो सबसे महंगा नोट होता है वो है एम नरसिंहम जी के सिग्नेचर वाला ये नोट। इस सिग्नेचर वाले सौ नोटों का एक ऐसा पूरा बंडल आप लोगों को लगभग दस हजार रुपए से बीस हजार रुपए की कीमत दिलवा सकता है। वहीं यूएनसी कंडीशन के एक ऐसे नोट की कीमत होती है तकरीबन सौ रुपए से दो सौ रुपए के बीच में। इसके बाद जो दूसरे नंबर का सबसे कीमती नोट है वो है के आर पुरी जी के सिग्नेचर वाला ये नोट। ऐसा एक नोट भी यूएनसी यानी कि बिल्कुल नई कंडीशन में आप लोगों को लगभग सौ रुपए से डेढ़ सौ रुपए तक दिलवा सकता है। वहीं सौ नोटों का पूरा बंडल हो तो आप लोगों को इसके भी लगभग दस हजार से ऊपर आराम से मिल जाएंगे। इसके बाद जो तीसरे नंबर का महंगा नोट होता है वो होता है एस जगन्नाथन जी के सिग्नेचर वाला ऐसा नोट। ये नोट बहुत ज्यादा कीमती तो नहीं होता, लेकिन यूएनसी कंडीशन में ऐसा एक सिंगल नोट भी आप लोगों को लगभग पचास रुपए के आसपास ही मिलता है। पूरा सौ नोटों का बंडल हो तो इसकी भी कीमत तकरीबन सात हजार से लेके दस हजार रुपए तक हो सकती है। हालांकि बाकी के बचे हुए गवर्नर्स के सिग्नेचर वाले ये नोट कॉमन की ही कैटेगरी में आते हैं। ऐसे एक बंडल की कीमत शुरू होती है तकरीबन पांच हजार रुपए से और ये कीमत अधिकतम जा सकती है तकरीबन नौ से दस हजार रुपए तक। हालांकि इस तरह के सिंगल नोटों की कीमत आज भी लगभग पंद्रह रुपए से लेकर चालीस रुपए के बीच में ही चल रही है और ये कीमतें डिपेंड करेंगी उस नोट की कंडीशन के हिसाब से। तो ये जानकारी अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।